Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले हैं class 6 maths chapter 2 whole number का basic concepts. तो चलिए करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट है चैप्टर के नाम पे ये whole number. तो whole numbers क्या होते हैं स्टूडेंट्स? ये वो नंबर्स होते हैं जो कि जीरो से स्टार्ट होते हैं, जैसे कि 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ऐसे इनफाइनाइट तक ये नंबर्स होते हैं। एंड इन whole numbers को डब्ल्यू लेटर से रिप्रेजेंट किया जाता है, यानी कि लिखा जाता है। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है natural numbers का। natural numbers को कैपिटल एन लेटर से रिप्रेजेंट किया जाता है, लिखा जाता है। एंड ये नंबर्स जो natural numbers होते हैं, ये नंबर्स वो होते हैं जो कि 1 से स्टार्ट होते हैं, जैसे कि 1, 2, 3, 4, 5, 6 ऐसे अप टू द इनफाइनाइट तक होते हैं, यानी कि नंबर कभी भी खत्म नहीं होते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है number line का। तो number line क्या होती है स्टूडेंट्स? जिसमें बीच में जो है वो जीरो होता है एंड जीरो के राइट साइड पे वन वन सेंटीमीटर के डिस्टेंस पे नंबर्स होते हैं, जैसे कि 1, 2, 3, 4 एंड जीरो के लेफ्ट साइड पे होते हैं minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, minus six ऐसे माइनस इनफाइनाइट तक होते हैं। लेकिन स्टूडेंट्स, क्योंकि इस चैप्टर का नाम है whole number, तो हमको सिर्फ और सिर्फ यहाँ पे whole numbers को कवर करना है, यानी कि जो कि जीरो से स्टार्ट होते हैं। तो हमारे लिए जो भी number line होंगी इस चैप्टर के लिए वो जीरो से स्टार्ट करेंगे। लेकिन आपको एक बात पता होनी चाहिए कि number line में निगेटिव नंबर्स भी होते हैं, ये आपको पता होना बहुत जरूरी है। ओके, लेकिन क्योंकि ये चैप्टर whole numbers का है तो हम जीरो से ही स्टार्ट करने वाले हैं हर एक क्वेश्चन में number line के लिए। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। चलिए बात करते हैं प्रॉपर्टीज ऑफ whole numbers की, यानी कि जो whole numbers होते हैं जो कि जीरो से स्टार्ट होते हैं उनकी कुछ प्रॉपर्टीज हैं जो कि आपको पता होना चाहिए। तो चलिए वन बाय वन सारी प्रॉपर्टीज देखते हैं। सबसे पहले प्रॉपर्टी है closure property of addition and multiplication, यानी कि जो पहली प्रॉपर्टी है उसका मेन नाम है closure property. तो ये जो closure property है ये एडिशन यानी कि प्लस के लिए भी काम करती है स्टूडेंट्स एंड मल्टीप्लीकेशन के लिए भी काम करती है। तो ये काम क्या करती है और ये closure property क्या है, चलिए देखते हैं। मान लीजिए स्टूडेंट्स दो हमारे पास नंबर हैं ए एंड बी, और ये ए और बी जो है दो नंबर ऐसे हैं कि ये दोनों whole numbers हैं। ओके, ये दोनों whole numbers हैं। तो अब यहाँ पे अगर ए और बी हमारे पास दो whole number हैं तो closure property ये बोलती है एडिशन के लिए कि अगर आप इन दो whole numbers को प्लस करते हैं, ऐड करते हैं, तो इन दोनों नंबर्स का जो एडिशन है, जो प्लस है, यानी कि ए प्लस बी जो है वो भी whole number होना चाहिए। ये ऐसा closure property बोलती है, यानी कि अगर दो whole numbers को प्लस करने पे आंसर भी whole number आता है, मतलब ये closure property है। ऐसे ही मल्टीप्लीकेशन के लिए भी अगर दो whole numbers को मल्टीप्लाई करने पे हमको whole number आंसर में मिलता है तो इसका मतलब ये closure property है।
ओके स्टूडेंट्स, कॉन्सेप्ट क्लियर है। इन समरी में आपको बता दूं कि दो whole numbers को मल्टीप्लाई करने पे या फिर दो whole numbers को प्लस करने पे अगर आंसर हमको whole number ही मिलता है तो इसको हम बोलते हैं closure property. चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी। ये है commutative property of addition and multiplication. तो इसका मतलब जो नेक्स्ट प्रॉपर्टी है वो है commutative property. ओके स्टूडेंट्स, ये एडिशन यानी कि प्लस के लिए एंड मल्टीप्लिकेशन के लिए भी काम करती है, तो दोनों के लिए अप्लाई होती है। अब चलिए देखते हैं कि commutative property होती क्या है। तो बेसिकली स्टूडेंट्स मान लेते हैं हमारे पास दो whole numbers हैं, अगेन वही whole numbers हैं ए और बी। तो एडिशन प्रॉपर्टी के लिए जो ये commutative property होती है वो ये बोलता है कि आप कोई भी दो whole numbers को किसी भी ऑर्डर में प्लस कर सकते हैं, यानी कि ए प्लस बी करो चाहे बी प्लस ए करो, आंसर तो सेम होगा। अगर मैं एग्जांपल के लिए बोलूं कि मैं whole number 2 एंड 3 लेता हूं तो 2 प्लस 3 करो चाहे 3 प्लस 2 करो, आंसर तो 5 ही आएगा, यानी कि दोनों इक्वल होगा। तो इसका मतलब स्टूडेंट्स commutative property ये बोलती है कि आप दो नंबर्स को ऐड कर सकते हो, चाहे ए प्लस बी लिखो चाहे बी प्लस ए लिखो, यानी कि आगे पीछे आप लिख सकते हैं, आंसर जो है वो सेम ही आने वाला है। ऐसे ही मल्टीप्लीकेशन के लिए भी commutative property कैसे काम करती है कि दो अगर हमारे पास whole numbers हैं ए एंड बी, तो आप ए मल्टीप्लाई बाय बी करो या बी मल्टीप्लाई बाय ए करो, आंसर जो है वो सेम आने वाला है। ओके स्टूडेंट्स, तो मल्टीप्लाई में भी हम आगे पीछे जो है नंबर्स को लिख सकते हैं, यही commutative property हमको बताती है। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी। ये है associative property of addition and multiplication. तो इसका मतलब जो associative property है ये एडिशन एंड मल्टीप्लिकेशन दोनों के लिए काम करती है। यहाँ पे क्या है स्टूडेंट्स, केस ये है कि हमारे पास यहाँ पे तीन हम whole number ले रहे हैं, पहला है ए, दूसरा है बी और तीसरा है सी। ओके, अगर हमारे पास तीन whole numbers हैं ए बी एंड सी, तो associative property में क्या होता है, ब्रैकेट लग जाते हैं। ब्रैकेट क्यों लगते हैं स्टूडेंट्स, क्योंकि मैथ्स बोलता है अगर आपको तीन नंबर को प्लस करना है तो जो मैथ्स का मेन रूल है कि पहले आप दो नंबर्स को प्लस कीजिए और फिर जो आंसर आएगा उसमें आप तीसरा नंबर प्लस करते हैं। ओके, बट क्वेश्चन आता है कि कौन से पहले दो नंबर हम प्लस करेंगे, तो जिन भी दो नंबर्स को पहले प्लस करना होता है उनको हम ब्रैकेट में डालते हैं, क्योंकि बोडमास का रूल है कि ब्रैकेट पहले सॉल्व होना चाहिए, तो जो भी नंबर्स ब्रैकेट में लिखेंगे उनको हमें पहले प्लस करना होगा। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है। जैसे कि यहाँ पे ए और बी को ब्रैकेट में लिखा गया है, यानी कि हम यहाँ पे ए प्लस बी को पहले प्लस करने वाले हैं, उसके बाद जो इनका आंसर आएगा उसमें प्लस सी करेंगे। ओके, तो चलिए देखते हैं associative property क्या बोलता है कि अगर आपके पास तीन whole numbers हैं और वो whole numbers हैं ए बी एंड सी, तो यहाँ पे आप इन तीनों नंबर्स को किसी भी ऑर्डर में प्लस कर सकते हैं। कैसे? मान लेते हैं पहला सिचुएशन ले रहे हैं कि हम ए और बी को पहले प्लस करेंगे और जो आंसर आएगा उसमें सी को बाद में प्लस करेंगे। या फिर आप ये बोल सकते हैं कि लास्ट के दो नंबर्स को पहले प्लस करेंगे, यानी कि बी और सी को पहले प्लस करेंगे और जो आंसर आएगा उसमें फिर ए को प्लस करेंगे। यानी कि देखिए स्टूडेंट्स, तीनों को प्लस ही करना है तो आंसर तो सेम आएगा, चाहे आप कोई भी whole number लीजिए। तो पहले ए प्लस बी को प्लस करके फिर सी को बाद में ऐड कीजिए, या फिर पहले बी प्लस सी को ऐड करके उसके आंसर में ए को प्लस कीजिए, आंसर तो वही होगा और यही आपकी associative property भी है। ये हो गया एडिशन के लिए। ऐसे ये काम करेगा मल्टीप्लीकेशन के लिए भी, यानी कि a multiply by b multiply by c करना है, यानी कि तीन whole numbers को हमको मल्टीप्लाई करना है। तो पहले a मल्टीप्लाई बाय बी कीजिए, फिर जो आंसर आएगा उसमें सी को मल्टीप्लाई करेंगे, या फिर आप पहले आखिरी दो नंबर यानी कि b मल्टीप्लाई बाय सी कीजिए और जो आंसर आएगा उसमें फिर a की वैल्यू को मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो इस तरीके से associative property बोलती है कि आप तीन नंबर्स में से कोई भी पहले दो नंबर्स को प्लस या मल्टीप्लाई करके सॉल्व कर सकते हैं, उसमें आंसर जो है वो सेम ही रहेगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी। ये है distributive property of multiplication over addition और सब्ट्रैक्शन। तो यानी इस प्रॉपर्टी का नाम है distributive property और ये प्रॉपर्टी काम करती है मल्टीप्लीकेशन के लिए, और ये मल्टीप्लीकेशन जो है वो किसके साथ काम कर रहा है, एडिशन या फिर सब्ट्रैक्शन। यानी कि कैसे स्टूडेंट्स, चलिए मैं आपको समझाता हूं इस फॉर्मूले के हेल्प से। मान लेते हैं हमारे पास तीन whole numbers हैं, A B and C. Okay, अब देखिए ये जो प्रॉपर्टी है distributive property, ये मल्टीप्लीकेशन के लिए काम करती है, यानी कि ए मल्टीप्लाई बाय और किसके साथ काम करती है, या तो एडिशन या फिर सब्ट्रैक्शन। तो पहले एडिशन लेते हैं, तो ये देखिए ए मल्टीप्लाई बाय फिर ब्रैकेट में बी प्लस सी है, यानी कि यहाँ पे ये जो distributive property है वो मल्टीप्लीकेशन के साथ है ओवर एडिशन, राइट। तो अब देखिए स्टूडेंट्स यहाँ पे क्या होता है, जो ब्रैकेट में नंबर है वहां पे एडिशन है और जो बाहर नंबर है ब्रैकेट के वो ए मल्टीप्लाई है, राइट। अब देखिए क्या होता है स्टूडेंट्स, यहाँ पे जो ए नंबर है इसका मल्टीप्लाई इससे भी होगा, बी से भी होगा और इसका मल्टीप्लाई सी से भी होगा, यानी कि A multiply by B and A multiply by C, और इनके बीच में प्लस था तो यहाँ पे आ जाएगा प्लस। इतना क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे एक और तरीके से आप समझ सकते हैं, मान लीजिए जो ब्रैकेट है ये एक घर है स्टूडेंट्स, ये क्या है, एक घर है। इस घर के अंदर दो लोग रहते हैं, एक बी है और एक सी है, और इस घर के बाहर एक मेहमान खड़ा है जो कि है ए। अब देखिए स्टूडेंट्स, जब मेहमान घर में आता है तो सबसे मिलके जाता है, किसी एक से मिलके वो चले नहीं जाता, राइट। तो ऐसे ये जो ए है ये ए बी से भी मिलेगा एंड ए सी से भी मिलेगा, यानी कि A multiply by B and A multiply by C, और बीच में प्लस था तो ये प्लस आ जाएगा। एकदम सिंपल कॉन्सेप्ट है स्टूडेंट्स, राइट। अब देखिए ए मल्टीप्लाई बाय बी को हम ए बी भी बोल सकते हैं and plus A multiply by C को ए सी भी बोल सकते हैं, यानी कि यहाँ पे ये एक चीज समझ में आनी चाहिए कि ए और बी के बीच में या फिर दो नंबर के बीच में जब कोई भी सिंबल नहीं होता है तो वहां पे हमेशा मल्टीप्लाई होता है, ये आपको पता होना चाहिए। ओके, ये था पहला distributive property of multiplication over addition. Second property देखते हैं जो कि है distributive property of multiplication over subtraction. तो यहाँ पे क्या होगा, ब्रैकेट में एडिशन के बदले हो जाएगा सब्ट्रैक्शन, यानी कि a multiply by b minus c. तो यहाँ पे भी सेम कहानी होगी कि ए का मल्टीप्लाई बी से भी होगा और ए का मल्टीप्लाई बाय सी से भी होगा, यानी कि a multiply by b and a multiply by c, और बीच में माइनस है तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस। तो यहाँ पे a multiply by b minus a multiply by c हो जाएगा। तो a मल्टीप्लाई बाय बी को हम लिख सकते हैं a b minus a c. तो ये थी distributive property. ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी, ये है division of whole number by zero, यानी कि आपको डिवाइड अगर करना है किसी भी whole number को, वो भी जीरो से, तो क्या होगा, ए डिवाइड बाय जीरो। तो आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट्स कि जब ए डिवाइड बाय जीरो करते हैं तो ये नॉट डिफाइंड है, यानी कि इसका कोई भी आंसर नहीं होता है, ये मीनिंगलेस है, इसका कोई मतलब होता ही नहीं है। ऐसा इसलिए स्टूडेंट्स नॉट डिफाइंड यानी कि अभी तक के साइंटिस्ट लोगों को भी पता नहीं है, बड़े-बड़े मैथमेटिशियन को भी पता नहीं है कि ए को या कोई भी नंबर को जब जीरो से डिवाइड करते हैं तो कितना आएगा, ये डिफाइंड ही नहीं है और ये मीनिंगलेस है। तो ऑलवेज रिमेंबर कि जीरो से डिवाइड नहीं किया जा सकता, उसमें कुछ भी आपको आंसर नहीं मिलने वाला है क्योंकि ये अभी तक के डिफाइन ही नहीं किया गया है। तो यहाँ पे जो ए डिवाइड बाय जीरो है ये नॉट डिफाइंड हो जाएगा, और आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट्स कि ए डिवाइड बाय जीरो को हम लिख सकते हैं ए अपॉन जीरो। इस अपॉन का मतलब होता है डिवाइड, तो ए डिवाइड बाय जीरो या ए अपॉन जीरो जो है ये भी सेम होगा, नॉट डिफाइंड, तो ये अलाउड ही नहीं है। ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी, ये है additive identity of whole number. Okay, तो इस प्रॉपर्टी का नाम additive identity है। आइडेंटिटी का मतलब होता है कि सेम वैसा का वैसा। एडिटिव यानी कि कुछ ऐसा ऐड करना है कि उस नंबर को फर्क ही नहीं पड़े। ओके, ऐसा कुछ ऐड करना है कि वो नंबर वैसे का वैसे ही रहे। यानी कि मैं आपको समझाता हूं, मान लीजिए हमारे पास एक whole number है ए। ओके, हमारे पास एक whole number है ए, अगर आप इसमें प्लस जीरो करेंगे तो भी हमको ए ही मिलेगा। देखिए इसको मैं आपको एक एग्जांपल से समझाता हूं स्टूडेंट्स। मान लेते हैं हमारे पास whole number है थ्री, तो थ्री में ऐसा कुछ प्लस कीजिए कि वो थ्री का थ्री च रहे, उसको कोई फर्क पड़े ही नहीं। तो जीरो को प्लस करने पे हमको आंसर जो है थ्री प्लस जीरो थ्री ही मिलेगा। तो ऐसा कुछ प्लस करना है जिससे उसको, आई मीन दूसरे नंबर को फर्क ना पड़े, फर्क ना पड़े और वही का वही आंसर मिले, तो इसको हम बोलते हैं additive identity. यानी कि आप बोल सकते हैं जो जीरो है वो हमारा additive identity है, ओके, whole numbers के लिए। तो आप क्या लिखेंगे, ए प्लस जीरो कीजिए या फिर जीरो प्लस ए कीजिए, तो आपको आंसर जो है वो ए ही मिलने वाला है। और यही है आपकी additive identity property of the whole number.
ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? चलिए देखते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी। ये है multiplicative identity of whole numbers, यानी कि इसका नाम है multiplicative identity property. अब यहाँ पे क्या है, आपको ऐसा कुछ नंबर मल्टीप्लाई करना है जिससे कि वो जो नंबर है whole number वो वैसे का वैसे रहे। अब देखिए, मान लेते हैं हमारे पास whole number है थ्री, इसमें हमको कुछ मल्टीप्लाई करना है कि हमको आंसर जो है वो वही whole number थ्री मिले। तो देखिए थ्री वन जा थ्री होता है, यानी कि वन से मल्टीप्लाई करने पे हमको वही का वही whole number मिलता है स्टूडेंट्स। तो हम ये बोल सकते हैं कि जो वन है वो हमारा multiplicative identity है whole numbers के लिए। तो इसको लिखेंगे कैसे कि ए में मल्टीप्लाई बाय वन कीजिए या फिर वन में मल्टीप्लाई बाय ए कीजिए, आपको आंसर जो है वो ए ही मिलने वाला है। तो इसी को बोला गया multiplicative identity of whole numbers. Okay students, clear है? चलिए बात करते हैं नेक्स्ट प्रॉपर्टी की, जो कि special properties, यानी कि कुछ special properties हैं बहुत सारी। चलिए वन बाय वन इनको देखते हैं। अब पहली प्रॉपर्टी है special property में कि किसी भी whole number को जब आप डिवाइड करते हैं वन से तो आपको वही का वही यानी कि ए whole number मिलता है। ओके, जैसे कि एग्जांपल के लिए अगर हम नाइन को डिवाइड बाय करते हैं वन से तो आंसर हमको नाइन का नाइन ही मिलता है। तो ऐसे ही ए को अगर हम डिवाइड बाय करेंगे वन से तो हमको आंसर ए मिलेगा। ओके, क्लियर है? अब देखिए दूसरी प्रॉपर्टी है कि किसी whole number को अगर आप उसी whole number से डिवाइड करेंगे तो आपको आंसर मिलेगा वन। एग्जाम्पल में देखिए कि नाइन को अगर आप नाइन से डिवाइड करेंगे तो आपको आंसर मिलता है वन। ओके, क्लियर है? थर्ड प्रॉपर्टी है इसमें कि जब आप जीरो को डिवाइड बाय करते हैं किसी एक whole number से, right, zero is divided by a whole number, तो आंसर आपको जीरो ही मिलता है। तो अब यहाँ पे आप कंफ्यूज होंगे कि अभी हमने पढ़े थे कि जीरो से डिवाइड नहीं कर सकते। देखिए समझिए इस चीज को, आप ए डिवाइड बाय जीरो नहीं लिख सकते, sorry it is a zero. तो आप ए को डिवाइड नहीं कर सकते जीरो से, क्योंकि जीरो से डिवाइड करना अलाउड ही नहीं है, आपको कुछ भी आंसर नहीं मिलेगा क्योंकि नॉट डिफाइंड है। लेकिन जीरो को आप डिवाइड कर सकते हैं। तो जीरो को जब आप डिवाइड करते हैं किसी भी नंबर से, किसी भी whole number से, तो आपको आंसर जो है वो जीरो ही मिलेगा। यानी कि जीरो जो है वो पहले लिख सकते हैं लेकिन बाद में नहीं लिख सकते हैं डिवाइड के केस में, ये याद रखना। तो जब जीरो को डिवाइड करते हैं किसी भी whole number से तो आंसर मिलता है जीरो। एग्जाम्पल के लिए कि जीरो को जब हम डिवाइड करते हैं सपोज कीजिए नाइन से, तो आंसर हमको जीरो ही मिलने वाला है। ओके, नेक्स्ट प्रॉपर्टी है कि अगर हमारे पास तीन whole number हैं ए बी एंड सी, और यहाँ पे जो बी है वो जीरो नहीं होना चाहिए क्योंकि डिवाइड के बाद जीरो अलाउड नहीं है, अभी हमने देखे थे, तो बी जो है वो जीरो नहीं होना चाहिए। तो अगर हम ए को डिवाइड करते हैं बी से और आंसर हमको सी मिलता है, यानी कि दो whole numbers को हम डिवाइड करते हैं और आंसर भी हमको एक whole number मिलता है, तो उस केस में ये बी और सी को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो हमको ये ए मिलता है, ये भी एक प्रॉपर्टी है।
ओके स्टूडेंट्स, इतना क्लियर है। चलिए आगे देखते हैं। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट है division algorithm का। तो यहाँ पे division algorithm में एक फॉर्मूला है जो आपको पता होना चाहिए, dividend is equal to in the bracket divisor multiply by quotient plus remainder. अब ये क्या होता है स्टूडेंट्स, देखिए जब हम डिवाइड करते हैं तो जिस नंबर को डिवाइड करते हैं वो हमारा डिविडेंड होता है। तो यहाँ पे जब हम सिक्स को टू से डिवाइड करते हैं तो डिवाइड कर रहे हैं सिक्स को, तो डिविडेंड हो जाएगा हमारा जीरो, और जिस नंबर से डिवाइड करते हैं उसको हम बोलते हैं डिविजर, राइट। और जो आंसर मिलता है उसको हम बोलते हैं कोशिएंट, और आखिरी में जो बचता है उसको हम बोलते हैं रिमाइंडर। तो चलिए डिवाइड के थ्रू इसको समझते हैं कि टू से जब हम सिक्स को डिवाइड करेंगे तो टू थ्री जा सिक्स, ओके, एंड माइनस करते हैं, डिवाइड करना आपको आता होगा, I know, six minus six is zero, okay. तो इसको अगर हम इस फॉर्मूले में रखेंगे तो चलिए ट्राई करते हैं कि क्या होता है। तो यहाँ पे जो डिविडेंड है जिसको हमने डिवाइड किए हैं वो है सिक्स, तो डिविडेंड के बदले लिखेंगे यहाँ पे सिक्स, उसके बाद है इक्वल तो यहाँ पे लिखेंगे इक्वल, फिर ब्रैकेट है तो ब्रैकेट, डिवीजन यानी कि जिससे हमने डिवाइड किए वो है यहाँ पे टू, तो लिखेंगे टू, उसके बाद मल्टीप्लाई है तो यहाँ पे लगाएंगे मल्टीप्लाई, कोशिएंट यानी कि जो आंसर आता है वो तो हो जाएगा वो थ्री है, फिर ब्रैकेट क्लोज है तो ब्रैकेट क्लोज, उसके बाद प्लस है तो यहाँ पे प्लस, फिर रिमाइंडर, रिमाइंडर यानी कि जीरो तो यहाँ पे लिखेंगे जीरो। सॉल्व करते हैं, सिक्स के नीचे सिक्स, इक्वल के नीचे इक्वल, टू थ्री जा six plus zero and six equal to six plus zero यानी कि सिक्स। तो अब सिक्स जो है वो सिक्स के इक्वल होता ही है, यानी कि ये सही बात है, यानी कि जो हमारा आंसर है वो बिल्कुल सही है। तो इस division algorithm की हेल्प से हम ये पता कर सकते हैं कि जो हमने डिवाइड किए हैं वो सही है या नहीं। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है? तो ये फॉर्मूला आप याद कर लेंगे, dividend is equal to divisor multiply by quotient and then plus remainder. Okay students, I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।